हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे मल्टी डायमेंशनल array की data structure में। तो देखिए, मल्टी डायमेंशनल अभी तक जो हम लोगों ने data structure में डिस्कस किया है वो सब लीनियर array थी और वन डायमेंशनल array थी। आज हम लोग बात करेंगे कि मल्टी डायमेंशनल array, ठीक है, इसमें क्या होता है कि अभी तक जितनी भी हमने array पढ़ी थी अभी तक data structure में, वो सब लीनियर array थी और वन डायमेंशनल array थी, क्योंकि उसका एक एलिमेंट जो है, जैसे मान लीजिए अभी तक हम लोगों ने इससे पढ़ा था कि A is an array of ten items और आइटम्स हमने दे दिया था, से मान लीजिए सपोज कीजिए हमने कहा कि कुछ भी यहाँ पे वैल्यू दे दी है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, इस तरह से, ठीक है, टेन, टेन एलिमेंट्स। तो एक एलिमेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए जैसे इसको हम लिखते हैं तो हम इसको लिखते हैं A two that is equal to six. तो चूंकि एक एलिमेंट को रिप्रेजेंट के लिए करने के लिए हमें एक सबस्क्रिप्ट की ज़रूरत पड़ती थी, तो इसलिए ये जो थी ये थी हमारी one dimensional array. This is one dimensional array, ठीक है। लेकिन कई प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में क्या होता है कि they allow two dimensional and three dimensional array, मतलब कि टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल array भी कई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अलाउ करती हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि टू डायमेंशनल array में किसी एलिमेंट को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें दो सबस्क्रिप्ट की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे हमने लिखा ए और मान लीजिए हमने लिखा आई और जे, इस तरह, तो ये हो गया टू डायमेंशनल array का एलिमेंट। या हमने लिखा ए, आई, जे और के। अब यहाँ पे देखिए तीन सबस्क्रिप्ट की ज़रूरत पड़ रही है ना, तो ये हो गया आपका थ्री डायमेंशनल array, ठीक है, ये हो गया टू डायमेंशनल array. तो ये डिफरेंस होता है वन डायमेंशनल, टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल में, ठीक है। अब आज अभी हम लोग बात करते हैं कि टू डायमेंशनल अरेज की। तो देखिए टू डायमेंशनल array में क्या होता है, in case of in case of two dimensional array, a two dimensional m into n array A is a collection of m into n data elements, is a collection of m into n data elements such that each element is specified by a pair of integers such as jk called subscripts with the property that J की value is in between one to m and k की value is in between one to n. मतलब क्या हुआ कि अगर हम टू डायमेंशनल एरे की बात करें तो जो टू डायमेंशनल एरे ए होगी वो क्या होगा, वो m इंटू एन एरे होगी, पहली चीज, ठीक है। इसमें क्या होगा कि m इंटू एन ऑर्डर की एरे होगी और इसमें किसी भी हम एलिमेंट को जब रिप्रेजेंट करेंगे तो उसको मैंने, हमने मान लीजिए रिप्रेजेंट किया ऐसे ए जे और के से, ठीक है। तो यहाँ पे जे की जो वैल्यू होगी वो वन से शुरू होके और एम तक जाएगी ये, और के की जो वैल्यू शुरू होगी वो वन से शुरू होके और एन तक जाएगी, ठीक। तो इस तरह के रिप्रेजेंटेशन को टू डायमेंशनल एरे कहते हैं। अब टू डायमेंशनल एरे के अंदर किसी एलिमेंट को हमें अगर रिप्रेजेंट करना है तो <coughs> the element of two dimensional array इस तरह से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जैसे आपने दिखाया है ए, और आप ऐसे भी लिख सकते हैं जे कॉमा के, ठीक। या दूसरा नोटेशन आप ये भी यूज कर सकते हैं ए जे कॉमा के, ठीक। तो इस तरह से भी आप किसी टू डायमेंशनल एरे के एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसीलिए two dimensional array are called matrices in mathematics and tables in business application. तो इसीलिए जो टू डायमेंशनल एरे होती है, टू डायमेंशनल एरेज, इनको अगर हम मैथमेटिक्स की फॉर्म में बात करें तो ये कहलाती है matrices. They are called matrices in mathematics and they are called tables in business application. तो बिजनेस एप्लीकेशन में बात करेंगे तो ये टेबल कहलाती है, और मैथमेटिक्स की टर्म में अगर हम बात करेंगे तो ये आपके टू डायमेंशनल एरे कहलाती है, ठीक है। टू डायमेंशनल एरे जो है बिजनेस एप्लीकेशन की फॉर्म में बात करेंगे तो ये टेबल्स कहलाती है, ठीक है। तो ये जो है बेसिक कॉन्सेप्ट है टू डायमेंशनल एरे का। अब इसके बाद क्या होता है कि there is a standard way of drawing a two dimensional m into n array where A is the elements of A form a rectangular array with m rows and n columns, and where the element A J K appears in row J and column K. So a row is a horizontal list of elements and column is a vertical list of elements. तो अगर मान लीजिए हम एक एग्जाम्पल बनाए आपको कि हमें अगर एक two dimensional three into four, two dimensional three into four array draw करनी है, ठीक। तो टू डायमेंशनल थ्री, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम इसको, ये हमने इधर लिखा रो, इधर हमने लिखा कॉलम, ठीक। अब इसको हमने ऐसे किया, अब ये हो गई रो वन टू थ्री, और ऐसे ये हो गया कॉलम वन टू थ्री और फोर। क्लियर। अब इसके अंदर जो array के एलिमेंट्स हैं उसको हम लिख देंगे ऐसे, जैसे ये कौन सा एलिमेंट हो जाएगा, ए वन वन, ये हो जाएगा ए वन टू, ये हो जाएगा ए वन थ्री और ये हो जाएगा ए वन फोर। क्लियर। ऐसे ही ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two one two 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 three और टू फोर। ठीक, ऐसे ही रो नंबर थ्री में ये एलिमेंट हो जाएगा ए थ्री वन, मतलब थर्ड रो पहला कॉलम, ये हो जाएगा थर्ड रो दूसरा कॉलम, ये हो जाएगा थर्ड रो तीसरा कॉलम और ये हो जाएगा थर्ड रो चौथा कॉलम। तो ये आपका two dimensional three into four array हो गया। क्लियर। तो इस तरह से रिप्रेजेंट कर दे, करते हैं टू डायमेंशनल array को। अब इसको चाहे तो हम अब एक एग्जाम्पल भी ले सकते हैं इसको समझाने के लिए। मान लीजिए हमने कहा कि एक एग्जाम्पल लेते हैं। अब इसमें क्या दिया हुआ है कि suppose each student in a class of twenty five students is given four test. ठीक है, एक क्लास है पच्चीस स्टूडेंट की जिसमें उन्होंने हर स्टूडेंट ने चार टेस्ट दिए हैं। Assuming the students are numbered from 1 to 25, the test scores can be assigned to a 25 into 4 matrix array score. ठीक है, तो अब इसके जो नंबर हैं स्टूडेंट्स के वो आप उसको मैट्रिक्स की फॉर्म में इस तरह आपको मालूम है कि इस तरह आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मान लीजिए ये हमने ले लिया, ये टेबल बना दी हमने, तो इसमें क्या होगा कि ये इधर तो हमने लिख दिया स्टूडेंट, तो स्टूडेंट कहाँ तक जाएगा, one two three four up to twenty five, और जो चार टेस्ट उसने दिए उसके नंबर हमने यहाँ लिख दिए, मान लीजिए इस तरह ये।
तो यहाँ पे हमने लिख दिया टेस्ट वन, उसके नंबर आ गए। यहाँ हमने लिख दिया टेस्ट टू, उसके नंबर आ गए। यहाँ हमने लिख दिया टेस्ट थ्री, उसके नंबर आ गए। यहाँ हमने लिख दिया टेस्ट फोर, उसके नंबर आ गए। और ये पूरा क्या हो गया, ये इसके नंबर कुछ भी आप रैंडमली भर दीजिएगा, जितने भी नंबर हैं, से एट्टी फोर हो गया, सेवेंटी हो गया, सेवेंटी फाइव हो गया, सेवेंटी सिक्स हो गया, या फिफ्टी टू हो गया, कुछ भी जो भी ऑब्टेन मार्क्स है वो आपने यहाँ पे भर दिए। तो ये एक आपकी मान लीजिए array का नाम है स्कोर, तो ये स्कोर के नाम से एक पच्चीस इंटू चार मतलब पच्चीस रो चार कॉलम की एक टू डायमेंशनल array हो गई। क्लियर? तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट होता है टू डायमेंशनल array का। आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए। बाकी array की और जो चीज़ें हैं, जो इसका डिस्क्रिप्शन वगैरह है, कैसे data structure में array की लोअर लिमिट, अपर लिमिट, उसकी लेंथ, ये सारी चीज़ें कैसे डिस्कस की जाती हैं, इसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आपको वीडियो कंटेंट पसंद आया होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.